तो एक बार फिर से स्वागत है आपका सी जी जॉब 2.0 पर। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है, तो आज के वीडियो को बिना स्किप किए और पूरा जरूर देखिए दोस्तों, तथा अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ आगे मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जो है आप विभिन्न जिलों के द्वारा जो है अलग-अलग पदों पर जो है यहाँ पे रिक्रूटमेंट जारी किया गया है, जिसमें कि आप देखेंगे जो है 10वीं 12वीं तथा उससे भी आगे स्नातक परास्नातक जैसे कैंडिडेट के लिए आप में भर्ती होने वाला है दोस्तों। साथ ही 8वीं पास जैसे कैंडिडेट, कंप्यूटर पास जैसे कैंडिडेट तथा नर्सिंग, लाइब्रेरियन सभी पदों के लिए जो है यहाँ पे रिक्रूटमेंट जारी हुआ है। तो जानेंगे आज की इसी वीडियो में संपूर्ण जानकारी दोस्तों। तो सबसे पहले आज हम देखेंगे राजनांदगांव जिला की तरफ से रिक्रूटमेंट जारी हुआ है, उसके संबंध में देखेंगे दोस्तों। लगभग यहाँ पे सत्रह से बीस पदों पर जो है रिक्रूटमेंट जारी हुआ है। उसके बाद देखेंगे दोस्तों हम सुकमा जिले की तरफ से जो है कंप्यूटर पास कैंडिडेट के लिए भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। उसके बाद है रायपुर में जो है यहाँ पे आप नर्सिंग ऑफिसर और लाइब्रेरियन की वैकेंसी देखने वाले हैं दोस्तों। उसके बाद आप देखेंगे जिला गौरेला पेंड्रा मरवाही में स्नातक पास कैंडिडेट के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट जारी हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे spectrum college of education Nardaha Raipur में जो है विभिन्न पदों की वैकेंसी यहाँ पे जारी हुआ है। उसके बाद जो है जो भी कैंडिडेट ट्वेल्थ पास कर चुके हैं और वो फार्मेसी कोर्स करना चाहते हैं उनके लिए भी यहाँ पे भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में आज के देखने को मिलने वाला है। तो वीडियो को जो है बिना स्किप करे जो है पूरा वॉच कीजिए दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो ही लाइक कीजिए, वरना लाइक करने की कोई आवश्यकता नहीं है दोस्तों। केवल चैनल को ही आप Subscribe करके रख लीजिए, क्योंकि इसी तरह से हम नए नए रिक्रूटमेंट के बारे में डेली आपको अपडेट कराते रहते हैं। ठीक है दोस्तों, और इसमें कोई भी आपको डाउट होगा तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए अब टाइम वेस्ट नहीं करते, तो सबसे पहले रिक्रूटमेंट के बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं, जो कि है राजनांदगांव जिला के तरफ से दोस्तों। तो जैसा कि आपकी स्क्रीन में शो हो रहा है दोस्तों, यहाँ पे मैंने PDF ओपन कर रखा है, तो देख सकते हैं कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी की तरफ से रिक्रूटमेंट जारी हुआ है। स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्यालय में भर्ती होना है दोस्तों, जो कि है राजनांदगांव जिले में संचालित है। पांच जो है आत्मानंद स्कूलों में यहाँ पे भर्ती के लिए जो है आवेदन आमंत्रित किया गया है। छत्तीसगढ़ के मूल निवासी तथा योग्यताधारी आवेदकों से आवेदन यहाँ पे आमंत्रित किया गया है। इसके लिए आपको जो है पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से यहाँ पे भेजना होगा। कहाँ भेजना है तो जानकारी मैं आपको अभी दूंगा दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं कार्यालय में उपस्थित होकर कक्ष क्रमांक 108 में जमा कर सकते हैं। अंतिम तिथि 11 जनवरी 2023 शाम 5 बजे तक जो है निर्धारित यहाँ पे किया गया है दोस्तों। ठीक है, तो पंजीकृत डाक द्वारा या फिर कार्यालय में आप स्वयं उपस्थित होकर वहाँ पे अपना आवेदन जमा कर सकते हैं। अगर आप कहीं दूर दराज में रहते हैं तो आ, मैं प्रेफर करूँगा कि आप पंजीकृत डाक के माध्यम से ही सेंड कर दीजिए दोस्तों। इससे आपका समय मनी सभी बचेगा। ठीक है, तो रिक्त पदों का विवरण यहाँ से हम देखते हैं। तो व्याख्याता शिक्षक के लिए है और शिक्षक है जिसमें कि सामाजिक विज्ञान, अंग्रेजी, गणित विषय के लिए यहाँ पे दिया गया है। गणित विषय के लिए हिंदी माध्यम के कैंडिडेट आवेदन इसमें कर सकते हैं दोस्तों। बाकी के लिए जो है अंग्रेजी माध्यम से उत्तीर्ण अभ्यर्थी ही इसमें आवेदन कर सकते हैं।
ठीक है, सहायक शिक्षक के पोस्ट है, सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला के लिए है, जिसमें योग्यता मैं बताऊँ कि इसमें बारहवीं पास यहाँ पे मांगा गया है जिसमें कि बायोलॉजी वाले विषय और गणित विषय वाले कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। केवल बारहवीं पास इसमें मांगा गया है, लेकिन इसमें अंग्रेजी माध्यम मांगा गया है। ठीक है दोस्तों, तो देख सकते हैं वेतन इसमें आपको पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपया दिया जाएगा। बाकी की योग्यता की बात करें तो हम व्याख्याता के लिए देखें, इसमें आपको अड़तीस हज़ार सौ रुपया इसमें पोस्ट सॉरी वेतन आपको दिया जाएगा। और जो है न्यूनतम योग्यता मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से हिंदी माध्यम में संबंधित विषय में न्यूनतम द्वितीय श्रेणी के साथ स्नातकोत्तर की उपाधि एवं बीएड प्रशिक्षित हो तो ऐसे कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। अगला है शिक्षक, जो कि है सामाजिक विज्ञान अंग्रेजी माध्यम में मांगा गया है, पैंतीस हज़ार चार चार सौ रुपया इसमें आपको दिया जाएगा। और इसमें भी उसी प्रकार से जो है मान्यता प्राप्त जो है विश्वविद्यालय से अंग्रेजी माध्यम में संबंधित संकाय में न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक उत्तीर्ण और बीएड डीएड टीटी इसमें मांगा गया है दोस्तों। ठीक है, उसी प्रकार से है अंग्रेजी विषय और गणित विषय के लिए भी इसमें वेतन और योग्यता सेम मांगा गया है संबंधित विषय में। सहायक शिक्षक के लिए बात करें तो इसमें भी उसी प्रकार से योग्यता दिया गया है, लेकिन इसमें डिफरेंस जो है आपको वेतन में देखने को मिलेगा कि पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपया इसमें आपको वेतन दिया जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो देख सकते हैं। और यहाँ पे आवेदन एवं चयन प्रक्रिया के संबंध में यहाँ पे दिशा निर्देश दिया गया है दोस्तों। ठीक है, तो इस पे आवेदन करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगने वाला है, संलग्न आपको करके पंजीकृत डाक या फिर जो है स्वयं उपस्थित होकर आपको जमा करना है। तो दसवीं का अंकसूची, बारहवीं स्नातक की अंकसूची, स्नातकोत्तर और डी एड डी एल एड अगर आपने किया है तो उसका अंकसूची, टी टी, मूल निवास, जाति और रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन आपको ये सब अटैच करना होगा दोस्तों आवेदन करते समय। और यहाँ पे मेरिट के प्राप्तांक के आधार पर आपका मेरिट सूची इसमें बनाया जाएगा। तो व्याख्या के लिए यहाँ पे देख सकते हैं स्नातक का जो है मार्कशीट में आपका प्राप्तांक का चालीस परसेंट लिया जाएगा, PG का साठ परसेंट, उसी प्रकार शिक्षक के लिए जो है बारहवीं कक्षा का चालीस परसेंट और स्नातक का साठ परसेंट लिया जाएगा। सहायक शिक्षक के लिए जो है दसवीं का चालीस परसेंट और बारहवीं का साठ परसेंट और सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला के लिए चालीस परसेंट दसवीं कक्षा का और बारहवीं कक्षा का साठ परसेंट लिया जाएगा दोस्तों। तो देख सकते हैं हमको फॉर्म को अच्छे से बिना किसी गलती के यहाँ पे भरना होगा दोस्तों। और यह जो पद रहेगा संविदा पद रहेगा दोस्तों। और अन्य जानकारी चाहते हैं तो आप Rajnandgaon dot nic dot in के वेबसाइट में विजिट करके जो है अधिक जानकारी यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही इसका जो फुल डिटेल PDF तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल ही जाएगा दोस्तों, तो इसके लिए आप निश्चिंत रहिए। ठीक है, तो देख सकते हैं आप संपूर्ण जानकारी यहाँ पे दिया गया है, तो इसका अवलोकन एक बार आप स्वयं से ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, तो आवेदन का प्रारूप ये रहा दोस्तों, जैसा कि आपके स्क्रीन में शो हो रहा है, इसी को आपको प्रिंट आउट निकलवा लेना है। ठीक है, और यहाँ पे दिया गया है कि आपको कौन-कौन से जो है डॉक्यूमेंट अटैच करना है उसके बारे में भी जानकारी यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। तो एक बार इसका अवलोकन आप स्वयं से ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। ठीक है, और कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कीजिए, आपके क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट रिक्रूटमेंट की तरफ दोस्तों।
तो दोस्तों यहाँ पे कार्यालय कलेक्टर जिला सुकमा की तरफ से रिक्रूटमेंट जारी हो चुका है दोस्तों, जिसमें कि यहाँ पे अनुभाग स्तर पर वन अधिकार प्रकोष्ठ में क्षेत्रीय कार्यकर्ता की नियुक्ति किया जाने हेतु जो है यहाँ पे विज्ञापन कार्यालयीन पत्र क्रमांक में आवेदन आमंत्रित किया गया है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जिसमें क्षेत्रीय कार्यकर्ता हेतु पात्र आवेदक प्राप्त हेतु जो है यहाँ पे रिक्रूटमेंट जारी किया गया है, जिसके लिए जो है तीन जनवरी 2023 तक यहाँ पे आवेदन आमंत्रित किया गया है दोस्तों। तो आपको आवेदन कैसे करना है तो आगे आपको इस वीडियो में प्राप्त होगा जानकारी। तो चलिए देख सकते हैं क्षेत्रीय कार्यकर्ता फील्ड वर्कर के है। वेतन प्रति माह आपको पंद्रह हज़ार दिया जाएगा, एक ही पोस्ट रिक्त है और संविदा अवधि यानी कि नौ माह के लिए आपको यहाँ पे कार्यरत रहना होगा अनुभाग स्तर पर दोस्तों, ठीक है। तो देख सकते हैं इसके लिए योग्यता हम आगे देखेंगे। तो आवेदन निर्धारित प्रारूप में पूर्ण का जो है आवश्यक दस्तावेज दिनांक तीन जनवरी 2023 तक समय शाम पाँच बजे तक जो है आप पंजीकृत डाक या स्वयं उपस्थित होकर इस कार्यालय कलेक्टर आदिवासी विकास शाखा जिला सुकमा में जमा कर सकते हैं। आवेदन प्रारूप शैक्षणिक योग्यता एवं विज्ञापन से संबंधित जानकारी आपको आगे यहाँ पे मिलने वाला है दोस्तों, ठीक है। अधिक जानकारी आप वेबसाइट में भी विजिट कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ से देख सकते हैं आप पात्रता के बारे में भी यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से जो है द्वितीय श्रेणी में स्नातक उपाधि धारक हो और आपको जो है कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान हो तो आप इसके लिए एलिजिबल है आवेदन करने के लिए। अधिकतम आयु सीमा जो है अधिकतम जो बोला गया है चालीस वर्ष अधिक यहाँ पे नहीं होना चाहिए और जो है आवेदक छत्तीसगढ़ का राज्य का मूल निवासी होना चाहिए, चाहे आप किसी भी जिले से हो, इसमें आवेदन आप कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और आवेदन प्रक्रिया तथा निर्धारित तिथि यहाँ पे दिया गया है, तो वो तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया है। और यहाँ पे जो है दोस्तों इंटरव्यू के समय शैक्षणिक तथा अनुभव संबंधी मूल प्रमाण पत्र यानी कि ओरिजिनल कॉपी जो है अपने शैक्षणिक योग्यता का जो है परीक्षण के उपरांत पात्र पाए गए आवेदकों को इंटरव्यू के लिए आमंत्रित किया जाएगा। तो पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा इसमें, उसके बाद आपको इंटरव्यू में बुलाया जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए निर्धारित तिथि से दूरभाष यानी कि फ़ोन से या फिर ईमेल द्वारा आपको यहाँ पे अवगत इसमें कराया जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो वो देख सकते हैं इसी प्रकार से इसमें जानकारी दिया गया है। आपको कार्य क्या करना होगा फील्ड वर्कर के पोस्ट पर रहते हुए, तो उसके बारे में भी यहाँ पे जानकारी दिया गया है, ठीक है। तो इसका अवलोकन आप जरूर कीजिएगा। और ये आवेदन का प्रारूप ये रहा दोस्तों, जैसा कि आपके स्क्रीन में शो हो रहा है, तो इसको प्रिंट आउट निकलवा लेना है, ये जानकारी आपको फिलअप कर देना है और जो दिए गए निर्धारित डेट से पहले आपको वहाँ पे भेज देना होगा, तो आप स्वयं उपस्थित होकर जमा कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट रिक्रूटमेंट की तरफ दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे अगला रिक्रूटमेंट है कार्यालय कलेक्टर आदिवासी विकास शाखा जो है जिला गौरेला पेंड्रा मरवाही के लिए भी यहाँ पे क्षेत्रीय कार्यकर्ता यानी कि फील्ड वर्कर के पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट जारी किया गया है दोस्तों। तो इसमें भी योग्यता और अन्य संबंधित जानकारी जो है, जैसे कि मैंने इससे पहले आपको सुकमा जिले के लिए बताया, सेम उसी प्रकार से योग्यता इसमें भी रहेगा। मानदेय भी सेम उसी प्रकार से रहेगा दोस्तों, एक ही पोस्ट यहाँ पे रिक्त है और संविदा पोस्ट है, नौ माह के लिए आपको अनुभाग स्तर पर कार्य करना होगा। सभी सेम है दोस्तों, केवल इसमें आवेदन प्रारंभ की तिथि तो यहाँ पे छब्बीस दिसंबर से यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है।
और अंतिम तिथि की बात करें तो पाँच जनवरी 2023 शाम पाँच बजे तक को आपको इसमें आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे करना है आगे आपको जानकारी मिलेगा दोस्तों। देख सकते हैं आयु सीमा भी सेम उसी प्रकार से है और योग्यता भी उसी प्रकार से मांगा गया है। द्वितीय श्रेणी में स्नातक उपाधि और कंप्यूटर का ज्ञान यहाँ पे मांगा गया है दोस्तों। तो देख सकते हैं आवेदन निर्धारित प्रपत्र में पूर्ण कर तथा आवश्यक दस्तावेज स्वयं सत्यापित कर दिनांक पाँच जनवरी दो हज़ार तेईस तक इसमें जिला मुख्यालय के सहायक आयुक्त आदिवासी विकास कार्यालय में आपको जमा करना होगा, ठीक है। तो देख सकते हैं संपूर्ण जानकारी यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। और यहाँ पे इंटरव्यू में प्राप्त अंकों के मेरिट के आधार पर जो है आ, आ, सफल अभ्यर्थियों की पदस्थापना की जाएगी। सफल प्रशिक्षार्थियों द्वारा एक सप्ताह में ज्वाइनिंग यहाँ पे आपको देना होगा अगर आपका चयन हो जाता है तब, ठीक है। तो क्षेत्रीय कार्यकर्ता के क्या कार्य है उसके बारे में भी यहाँ पे जानकारी दिया गया है दोस्तों। तो इसका अवलोकन कर सकते हैं। आवेदन का प्रारूप यहाँ पे देख सकते हैं, ये दिया गया है दोस्तों। तो इसको भी आप प्रिंट आउट निकाल के वहाँ पे सेंड कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसमें भी अगर आपको डाउट होगा तो आप कमेंट कीजिएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट रिक्रूटमेंट की तरफ दोस्तों। तो यहाँ पे अगला रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है Spectrum College of Education Nardaha Raipur की तरफ से है दोस्तों, जिसमें कि फैकल्टी रिक्वायर्ड अंडर सेक्शन 28 के तहत यहाँ पे रिक्रूटमेंट जारी किया गया है दोस्तों। जिसमें नेम ऑफ पोस्ट की बात करें तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि assistant professor BEd prospective in education के लिए रिक्रूटमेंट जारी किया गया है और जो है assistant professor BEd curriculum on pedagogic course के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट जारी किया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे हम सबसे पहले जो है पोस्ट के लिए योग्यता की बात करें तो इसमें देख सकते हैं पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री इन जो है सोशल साइंस विद जो है 55% मार्क्स यानी कि 55% के साथ जो है यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन उत्तीर्ण मांगा गया है सामाजिक विज्ञान विषय में, ठीक है। और साथ में दोस्तों एम एड डिग्री यहाँ पे मांगा गया है 55% के साथ उत्तीर्ण, ठीक है। और अगर आपके पास नेट सेट यूजीसी या पीएचडी का जो है क्वालिफिकेशन है तो वो तो बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों, इसमें आप एलिजिबल रहने ही वाले हैं। नेम ऑफ पोस्ट की बात करें तो चार पोस्ट यहाँ पे रिक्त हैं। नेक्स्ट बात करें हम assistant professor curriculum on pedagogic course के लिए तो इसमें भी उसी प्रकार से जो है post graduate degree in science विषय से मांगा गया है और या फिर मैथमेटिक्स या फिर सोशल साइंस या फिर लैंग्वेज विथ मिनिमम 55% मार्क से यहाँ पे मांगा गया है दोस्तों, या तो फिर बी एम एड डिग्री फ्रॉम जो है 55% के साथ यहाँ पे मांगा गया है, ठीक है दोस्तों। इसमें भी उसी प्रकार से दिया गया है कि नेट यूजीसी पीएचडी अगर आप क्वालिफाई है तो इसके लिए आप पात्र रहेंगे, ठीक है। तो देख सकते हैं वेतन की बात करें तो सेवन्थ पे स्केल के हिसाब से आपको यूजीसी की तरफ से यहाँ पर इसमें पेमेंट दिया जाएगा। अब बात करें इसमें आपको आवेदन कैसे करना है तो जो है देख सकते हैं यह आवेदन जो है पब्लिश होने से पहले आपको पंद्रह दिन के भीतर यहाँ पे आवेदन करना होगा। तो ये रिक्रूटमेंट जो है दोस्तों यहाँ पे आपको 25 दिसंबर को रिक्रूटमेंट जारी हुआ है। तो अभी आप पंद्रह दिन तक से पहले आपको यहाँ पे रिक्रूटमेंट का जो है आपको आवेदन कर लेना है अगर आप योग्यताओं को रखते हैं तो। तो कैसे करेंगे दोस्तों, तो आपको एक रिज्यूम बनाना है अच्छा सा, आपको तीन सीट का हार्ड कॉपी में जो है आपको पासपोर्ट साइज लगाकर जो है वहाँ पे सेंड करना होगा। कहाँ सेंड करना है देख सकते हैं, यहाँ पे एड्रेस दिया गया है दोस्तों।
ठीक है, इसी एड्रेस पर जो कि है village Nardaha, post Nardaha, tehsil Arang, district Raipur, C G four nine three triple one, mobile number भी दिया गया है। तो इसी एड्रेस पर आपको यहाँ पे सेंड करना होगा, ठीक है। तो मैं बोल रहा था कि इसमें आपको रिज्यूम बनाना है, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो उसमें अटैच कर देना है, ठीक है दोस्तों। और रजिस्टर डाक के माध्यम से आपको वहाँ पे भेजना होगा, सभी डॉक्यूमेंट आपको अटैच कर देना है सेल्फ अटेस्टेड करके, ठीक है। तो इसमें देख सकते हैं, अधिक जानकारी के लिए जो है आप वेबसाइट में विजिट भी कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट रिक्रूटमेंट की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे सत्र 2022-23 में bachelor of pharmacy, diploma pharmacy और मास्टर ऑफ फार्मेसी पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु ऑनलाइन काउंसलिंग की सूचना यहाँ पे जारी कर दिया गया है दोस्तों, जिसमें ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए जो है वेबसाइट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ से आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है और जो है एक विकल्प फॉर्म आपको भरना होगा, ठीक है दोस्तों। तो देख सकते हैं डेट दिया गया है दिनांक 28 दिसंबर 2022 से स्टार्ट हो जाएगा। तो वो आप जो है 29 दिसंबर 2022 शाम पाँच बजे तक इसमें रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है दस्तावेज परीक्षण केंद्रों में दस्तावेजों का परीक्षण भी जो है 28 और 29 दिसंबर को किया जाएगा, ठीक है। और सीट आवंटन यानी कि अलॉटमेंट लिस्ट जारी होने की तिथि दिया गया है 30 दिसंबर 2022 को यहाँ पे जारी होगा सीट अलॉटमेंट। और आवंटित संस्था में जो है एडमिशन लेने का डेट दिया गया है कि आपको 31 दिसंबर से जो है इकतीस दिसंबर शाम पाँच बजे तक जो है आपको यहाँ पे एडमिशन लेने ले लेना है दोस्तों। उसी दिन आपको यहाँ पे एडमिशन लेने लेना होगा। सुबह दस बजे से स्टार्ट हो जाएगा तो शाम पाँच बजे तक चलने वाला है, ठीक है दोस्तों। तो इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए जो है यहाँ पे आप पीडीएफ अवलोकन कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो इन सभी पीडीएफ का जो डाउनलोड लिंक है आपको हमारे टेलीग्राम में मिल जाएगा दोस्तों। तो अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर विजिट नहीं किए हैं तो जल्दी से जाकर लिंक में डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्ट ही जो है टेलीग्राम में विजिट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। या तो फिर आप सर्च कीजिएगा टेलीग्राम चैनल में सी जी जॉब टू पॉइंट जीरो, तो आपको जो है हमारा चैनल प्राप्त हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इनमें से किसी भी पीडीएफ या फिर किसी भी विज्ञापन में कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कीजिए दोस्तों, आपके क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में इसी प्रकार से नए न्यूज़ और वैकेंसी के बारे में। Thank you for watching guys.